बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Hafsa's kitchen. मैं हूं शेफ़ हफ्सा और आज मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी चिकन wraps एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। इस वीडियो में मैं आप लोगों को टॉर्टिया चिकन के बहुत ही डिलीशियस से चंक्स, बहुत ही टेस्टी सा सॉस, सब कुछ बनाना सिखाऊंगी। तो आइए इनको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए बोनलेस चिकन 500 ग्राम्स। चिकन को ना इस तरह छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। इसमें ऐड कर लेंगे garlic powder half teaspoon, ginger powder half teaspoon, red chilli powder one teaspoon, black pepper powder half teaspoon, salt यानी कि नमक three four teaspoon, oregano half teaspoon, oyster sauce one teaspoon, mustard paste one teaspoon, oil तकरीबन वन टेबल स्पून। इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और लास्ट में इसमें ऐड कर लेंगे सफ़ेद सिरका वन टीस्पून। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम चिकन को कवर करके एक तरफ रख देंगे तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए ताकि ये अच्छी तरह से मैरिनेट हो जाए, मसाला चिकन के अंदर तक चला जाए। साथ ही हम एक बोल रखेंगे, इस पर एक छन्ना रखेंगे। इसमें ऐड कर लेंगे एक कप मैदा, नमक ऐड कर लेंगे तकरीबन one four teaspoon, oil add कर लेंगे तकरीबन वन टीस्पून। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे मेरे पास तकरीबन हाफ कप पानी है, थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड कर लेंगे पानी को। पानी को हाथों से मिक्स कर लेंगे मैदे में और एक सॉफ्ट सा आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। तो जी यहाँ पे मैंने एक सॉफ्ट सा आटा गूंद के तैयार कर लिया है। अब हम इसको कवर करके इसको 10 मिनट का रेस्ट देंगे। तब तक हम तैयार कर लेंगे चिकन। तो चिकन को कुक करने के लिए हम एक बर्तन रखेंगे, गैस ऑन कर लेंगे, इसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड कर लेंगे। इसमें हम चिकन को ऐड करके अच्छी तरह से पकाएंगे। अच्छे से देखिए इस तरह से हम इसको पका लेंगे। अच्छी तरह से मैंने इसको पाँच मिनट के लिए पकाया है। चिकन ऑलमोस्ट 80% कुक हो चुकी है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए हल्की आंच पे पकाएंगे। तो जी चिकन यहाँ पे बहुत ही बेहतरीन सी, बहुत ही टेस्टी सी अच्छी तरह से कुक हो चुकी है। इसको हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम चिकन wraps के लिए टॉर्टिया तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए हमारी डो जो है वो यहाँ पे अच्छी से सेट हो चुकी है। देखिए अच्छी सी सॉफ्ट डो है। डो को हम तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे।
डो के पीस का हम अच्छे से ना पेड़ा बना के तैयार कर लेंगे। इसको मैदे में थोड़ा सा हम हल्का सा इसके ऊपर मैदा लगाएंगे। हाथों से इसकी साइड्स को थोड़ा सा पतला कर लेंगे। और अब हम इसको अच्छी तरह से बेल लेंगे। हमें इसको पतला बेलना है, खास करके इसकी साइड्स हमें बिल्कुल इक्वली इवनली इसको बेलना है, इसकी साइड्स को मोटा नहीं रखना। तो जी देखिए, मैंने यहाँ पे इसको अच्छी तरह से बेल लिया है पतला सा। अब यहाँ पे मैंने हल्की आंच पे एक तवा गरम कर लिया है, तवे पे हम इसको डालेंगे। एक साइड से इसको अच्छी तरह से पकने देंगे, इसके बाद इसकी साइड चेंज करके इसको दूसरी तरफ से पकाएंगे। तो यहाँ पे हमारी टॉर्टिया तैयार हो गई है। इसी तरह से हम बाकी की भी दो बना के तैयार कर लेंगे। अब wraps बनाने के लिए यहाँ पे मेरे पास है कुछ वेजीज। सबसे पहले हम इस तरह से आइसबर्ग कट कर लेंगे। आइसबर्ग जो है वो wraps वगैरह में बहुत ही बेहतरीन जायका देती है, बहुत ही अच्छा इसका टेक्सचर होता है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर होता है। इस तरह से कट करके इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। साथ ही यहाँ पे मेरे पास पर्पल कैबेज है, आप चाहें तो नॉर्मल कैबेज भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कैबेज को इस तरह स्लाइस में कट कर लेंगे। पर्पल कैबेज इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ ताकि हमारा जो chicken wrap है उसमें कलर्स आएँ। उसके बाद हम इस तरह से टमाटर को कट कर लेंगे स्लाइस में। और साथ ही हम एक प्याज कट कर लेंगे इस तरह से। साथ ही साथ अगर आप चैनल पे न्यू हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे हमें पता चलता है कि जो हम काम कर रहे हैं वो आपको पसंद आ रहा है कि नहीं। तमाम वेजीज़ को हम इस तरह से एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम रैप के लिए सॉस बना के रेडी कर लेंगे। तो उसके लिए हम एक बोल रखेंगे, इसमें ऐड कर लेंगे दही तकरीबन half cup, mayonnaise one fourth cup, hot sauce हम इसमें ऐड कर लेंगे तकरीबन one teaspoon, ketchup add कर लेंगे तकरीबन two tablespoon, garlic powder one four teaspoon, black pepper powder one four teaspoon, salt one four teaspoon, paprika powder one four teaspoon. इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और लास्ट में इसमें ऐड कर लेंगे हनी वन टीस्पून।
और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पे हमारा बहुत ही डिलीशियस सा सॉस रेडी हो जाएगा। फाइनली wraps बनाना स्टार्ट करते हैं। तमाम एलिमेंट्स जो हैं वो wraps के लिए तैयार हैं। तो उसके लिए हम इस तरह से सबसे पहले एक टॉर्टिया रखेंगे। इसके ऊपर हम अच्छे से सॉस लगा देंगे। फिर इसके ऊपर ऐड कर लेंगे चिकन के चंक्स जो कि हमने कुक किए थे। आइसबर्ग्स रखेंगे। इस तरह से प्याज ऐड कर लेंगे। टमाटर ऐड कर लेंगे, पर्पल कैबेज ऐड कर लेंगे। मज़ीद सॉस ऐड कर लेंगे ऊपर। और इस तरह से ना हम wraps को फोल्ड करके रेडी कर लेंगे। इसी तरह से हम तमाम बना के रेडी कर लेंगे। अब हम एक ग्रिल पैन रखेंगे, इसमें ऐड कर लेंगे बटर तकरीबन वन टेबल स्पून। बटर के ऊपर हल्का सा ऑयल ऐड करेंगे, इससे बटर जो है वो नहीं जलता। इसके ऊपर हम wraps को रखेंगे और अच्छे से हर तरफ से ग्रिल कर लेंगे तब तक जब तक कि क्रिस्पी ना हो जाए। तो यहाँ पे तीनों अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं, अच्छे से इस पे ग्रिल के मार्क्स आ चुके हैं और हमारे बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस से चिकन wraps जो हैं वो बिल्कुल तैयार हैं। अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। देखिए माशाल्लाह से कितने बेहतरीन से चिकन wraps बन के रेडी हुए हैं। इसका टेस्ट एकदम अमेजिंग होता है। तो आप ज़रूर से इस रेसिपी को अपने घर में ट्राई कीजिएगा, मुझे अपना फीडबैक ज़रूर से दीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरी और भी रेसिपीज़ चेकआउट करें। मैंने बहुत ही मज़े मज़े की डिलीशियस सी रेसिपीज़ जो हैं वो अपने चैनल पे अपलोड की हुई हैं। उम्मीद है आपको पसंद आएगी।